अभी अभी हम लोगोंने हमारे गर्ची रोली में medical college बने इसका निरण हम लोगोंने लिया है गर्ची रोली में आने वाले दिनों में एरपोर्ड बने ये भी प्रया समलोग करने वाले है और साथ-साथ यहाँ पर एक बहुत बड़ी इकोसिस्टिम तैयार हो कि जिसके माध्यम से गर्ची रोली के हमारे युवाओं के हाथ को काम मिले उनको रोजगार मिले और वो यहाँ पर सम्रुद्धी लाए इस प्रकार का प्रया समलोग करेंगे बारत सरकार की और से राश्टिय महामार्ग का मंत्री होने के नाते मुझे इस बात की कुशी है कि 2014 में हमारी सरकार आने के पहले केवल 29 किलोमेटर राश्टिय महामार्ग था आज उसको चार गुना बढ़ा कर वो 521,5 किलोमेटर हुआ है और मुझे इस बात की कुशी है कि 2024 समाप्त होने के पहले इस जिले में 10,000 करोड के रोड का डेट वर्क हम पूरा करेंगे केंब्रिज सहर की पहचान 1209 में स्थापित केंब्रिज विश्विद्याले से है मुझे विश्वास है कि गर्चिलोरी जिले की पहचान आधिवासी संस्कृति के विश्व केंदर के रूप में हो इस जिसा में प्रयास किये जाएंगे मैं बहुत खुश माने निया प्रधान मंत्री नोरेंद्रमोजी के द्वरा सारा भारत में आथांकाल जिले को लिस्ट किया गया है उन में से बहुत सारे जिले आधिवासी अधुस्चित थे उसी जिले को डेवलोब करने के लिए सामुही विकास के लिए प्रयास क्या जा रहा है मैं आज बहुत खुश ये केवल अधिकारियों के उपर एज जिले को छोड़े ने एज जिले के संग्रथां खोज मुख्यमंत्री खोज उपमुख्यमंत्री रहें मैं मिश्चिन थू एज जिले जरूर पिछरे नहीं होगा कभी पिछरे था लेकिन मुझे लगता है एज जिल्ला एक पहले कतार में रहेने वाले जिल्ले में ज़रूर सामिल होगी